हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi Chess Videos में। आज के इस वीडियो में हम Blind Swine Checkmate पैटर्न देखेंगे और हमारी Beginner to chess Master की सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। So blind swine checkmate pattern है क्या? Blind swine checkmate पैटर्न का मतलब है दोस्तों कि आपके दोनों रुक 7th रैंक पे होते हैं और सामने वाले के किंग की जी या तो एच फाइल पे Checkmate कर देते हैं। यहाँ पे हम कुछ इस तरह से Checkmate कर सकते हैं। Rook captures on G seven check, king H eight, rook captures on H seven check, king G eight and now rook to G seven checkmate हो गई। सो इस पैटर्न को हम बोलते हैं Blind Swine Checkmate, जहाँ पे एफ एट का स्क्वायर या तो ब्लैक के पीसेस से जो है वो बंद होता है या फिर हमारा कोई पीस होता है वो उस स्क्वायर को कवर कर रहा होता है। सो अब इस पर कुछ जो है इंटरेस्टिंग एग्जांपल देखते हैं। और Blind Swine Checkmate पैटर्न एक ऐसी पैटर्न है जो कि काफ़ी कॉमन है और आपको ये प्रैक्टिस में काफ़ी देखने को मिलेगी, बट उसका यूज़ करने के लिए आपकी टैक्टिक्स अच्छी होना काफ़ी ज़रूरी है। सो हम कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, आपको पता चल जाएगा कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ। सो नेक्स्ट एग्जाम्पल हम देख रहे हैं जहाँ पे रुडोल्फ स्विडरस्की वर्सेस अरोन निम्जोविच की ये गेम है, जिसकी ये पोजीशन है और इस पोजीशन में वाइट की थ्रेट थी क्वीन कैप्चर्स ऑन एफ सेवन और बाद में जी सेवन पे Checkmate, इसीलिए ब्लैक ने रुक C eight to F eight खेला है। सो अब दोस्तों वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए किस तरह से आप Blind Swine Checkmate पैटर्न का यूज़ करके यहाँ पर गेम कुछ ही मूव्स में फिनिश कर सकते हो। रेडी दोस्तों, यहाँ पे हम खेल सकते हैं queen to G three. So हमारी थ्रेट है अब queen captures on G seven checkmate की। सो जी सिक्स जो है वो ऑलमोस्ट फोर्स है, क्योंकि उस पोजीशन में से आप जी फाइव खेलते तो knight captures on G five काफ़ी वहाँ पे डेडली आ जाता, या फिर डायरेक्टली पॉन एच फोर भी आ सकता था। सो ओके, जी सिक्स गेम में खेला गया and now queen captures on G six. So यहाँ पे वाइट अपनी क्वीन का सेक्रीफाइस इसीलिए दे पा रहा है क्योंकि वो अपने दोनों रुक 7th रैंक पे ला सकता है और Checkmate इजीली कर सकता है। F captures on G six and now rook to G seven check, king H eight और अब देखिए रुक टू सी सेवन। सो दोनों रुक 7th रैंक पे आ चुके हैं और ऑफकोर्स ब्लैक ना ब्लैक अपना रुक जो है वो एफ एट पर से हटा सकता है, बट हमारी नाइट उस स्क्वायर को कवर कर रही है। सो इसीलिए रुक एच सेवन एंड उसके बाद रुक जी सेवन Checkmate को सेव नहीं किया जा सकता। आप चाहो तो कोई भी पीस बीच में डाल सकते हो थोड़ी देर के लिए जो है टेम्पररी Checkmate को डिले करने के लिए। For example knight D seven, then rook captures और save rook F seven and then rook captures, और यहाँ पे आप कुछ भी करो rook H seven and then rook G seven को स्टॉप करना नामुमकिन है। सो अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं जो कि Vassily Ivanchuk versus Levon Aronian की गेम से लिया गया है। सो यहाँ पे ये पोजीशन है जहाँ पे इवानचुक ने नाइट टू सी फाइव खेला है और इस पोजीशन में ब्लैक ने ई फाइव खेल दिया, जबकि वहाँ पे अच्छी मूव ये थी कि वो नाइट टू बी वन खेलते और बाद में जो है वो रुक टू जस्ट डी टू जाते और एक रुक को एक्सचेंज करने की ट्राई करते और बाद में अगर रुक एक्सचेंज नहीं करता है वाइट तो रुक डी सिक्स जाके पॉन ऑन ई सिक्स को सेव करते। बट उन्होंने खेला ई फाइव। सो वीडियो को पॉज कीजिए दोस्तों और सोचिए कि किस तरह से आप सेम Checkmate पैटर्न का यूज़ करके यहाँ पे विन हो सकते हो। रेडी? यहाँ पे वाइट ने खेला, यानी कि वेस्ली इवानचुक ने खेला नाइट टू ई सिक्स, और अगर आप कैप्चर करते हो तो रुक G seven, king H eight और ये Blind Swine Checkmate पैटर्न से Checkmate हो जाएगी। So knight to E six के बाद यहाँ पे और क्या खेल सकते हो, क्योंकि जो भी खेलो रुक कैप्चर से एफ सेवन ऑलमोस्ट आ रहा है, उसको स्टॉप नहीं किया जा सकता। गेम में actually E captures on F four खेला गया। अगर उसी पोजीशन में आप एच फाइव खेलते हो then knight captures on F eight जो है वहाँ पे खेला जा सकता है और वाइट विन है। But E captures on F four खेला गया and now just rook captures on F seven. So यहाँ पे कुछ नहीं करते हो तो rook G seven, then rook H seven and then rook G seven checkmate हो रही है। और अगर आप कैप्चर करते हो तो rook B eight and after rook F eight, rook captures on F eight checkmate हो जाती। सो देखिए यहाँ पे पैटर्न चेंज हो गई, बट पॉइंट ये है कि अगर आप Blind Swine Checkmate पैटर्न को नहीं पहचानते उधर तो आप ये कॉम्बिनेशन कभी खेल ही नहीं पाते। और चेस में ऐसा नहीं होता कि सिर्फ आपको एक ही पैटर्न पता है तो उसी को फोकस करके आप जो है Checkmate कर सकते हो। आप दो या तीन अलग अलग Checkmate पैटर्न का कॉम्बिनेशन भी कर सकते हो। सो अब चलते हैं नेक्स्ट लास्ट एग्जाम्पल की ओर, जो कि और भी कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि वो अलेक्जेंडर एलेखाइन की गेम से लिया गया है। यहाँ पे वाइट की मूव है और हमारे दोनों रुक 7th रैंक पे ऑलरेडी है। सो एलेखाइन ने यहाँ पे खेला नाइट टू एफ सिक्स। सो अगर आप कैप्चर करते हो तो रुक एच सेवन Checkmate हो रही है। So knight to F six के बाद रुक जी टू एफ एट खेला गया। सो ब्लैक ने ये सोचा कि ओके एक रुक एक्सचेंज हो जाएगा क्योंकि रुक कैप्चर जी सेवन में तो रुक कैप्चर एफ सिक्स आ जाएगा। बाद में अगर आप चेक देते हो तो किंग जी एट, दूसरा चेक देते हो तो किंग एफ एट आ सकता है। पर दोस्तों यहाँ पे एलेखाइन खेल रहे हैं। सो देखिए उन्होंने क्या किया, rook captures on G seven and after rook captures on F six, ये देखिए king to E five. Point क्या है कि अगर आप रुक एफ एट खेलते हो, चाहे आप रुक जो है एफ सिक्स वाला एफ एट खेलो या रुक एट वाला एफ एट पे, एफ एट स्क्वायर बंद हो जाएगा और इजीली Blind Swine Checkmate आ जाएगी कुछ इस तरह से। तो इसका मतलब ये हुआ कि किंग ई फाइव के बाद आपको ये रुक फ्री में देना पड़ेगा और उस केस में वाइट जो है कम्प्लीटली विनिंग है। सो इसलिए यहाँ पे जो है वो फ्रेड एच ने रेजिग्नेशन दे दिया एलेखाइन के सामने। सो ऐसा नहीं होता कि हर बार आप जो है Checkmate पैटर्न का यूज़ करके Checkmate ही कर सकते हो, उसका यूज़ करके आप जो है काफ़ी बड़ा मटेरियल गेन भी कर सकते हो जो कि इक्विवेलेंट टू Checkmate ही है, क्योंकि वहाँ पे आपके opponent के पास और कोई रास्ता नहीं रहता रेजिग्नेशन के अलावा। सो दोस्तों कैसी लगी आपको ये Checkmate और आज का ये वीडियो? आई होप मेरा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।